जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही पढ़कर आ रहे हो। National scholarship approval होने लगा है। अगर दोस्तों आपका भी कोई भाई बहन या फिर आपने National scholarship apply किया हुआ है तो अब दोस्तों आपके फॉर्म को वेरीफाई किया जाने लगा है। आप भी अपना स्टेटस ट्रैक कर सकते हैं कि आपके फॉर्म को वेरीफाई किया जा चुका है, आपके इंस्टीट्यूट ने वेरीफाई किया है, आपके नोडल ऑफिसर ने वेरीफाई किया है या फिर नहीं, आपका फॉर्म किस स्टेज पर है, ये सब कुछ आप भी आज की इस वीडियो को देखने के बाद जान पाएंगे और दोस्तों अपने स्टेटस को ट्रैक भी कर पाएंगे। सिंपली दोस्तों आपको पहले अपने स्टेटस को ट्रैक करने के लिए nsp Scholarship अपने गूगल क्रोम में सर्च करना होगा। आपके सामने फर्स्ट वेबसाइट आ चुकी है। यहाँ पर दोस्तों आप National scholarship फर्स्ट नंबर पे इस पर ही आपको क्लिक कर देना है। जब यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, नीचे आपको ऑप्शन दिखाई दे रही है स्टूडेंट की, इस पर सिंपली आप क्लिक करेंगे। पहले दोस्तों आप यहाँ पर अपने स्टेटस को ट्रैक करने के लिए यहाँ पर आएंगे अप्लाई फॉर पर और लॉगिन पर क्लिक कर देंगे। लॉगिन पर क्लिक करते ही दोस्तों आपको जो आपका OTR है वो यहाँ पर आप फिल करेंगे, पासवर्ड फिल करेंगे, कैप्चा फिल करेंगे और यहाँ पर सिक्योरिटी पिन जो आपको ये दिखाई दे रहा है ये यहाँ पर आप फिल करके लॉगिन पर क्लिक करेंगे। लॉगिन पर जब दोस्तों आप क्लिक करेंगे आपका प्रोफाइल लॉगिन हो जाएगा। नीचे दोस्तों आपका डैशबोर्ड खुलेगा। डैशबोर्ड में दोस्तों आपके सभी स्टेट्स आ जाएंगे। अब यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि डैशबोर्ड में आपको क्या-क्या देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर दोस्तों जो आपका डैशबोर्ड होगा आपके सामने ये करंट स्टेटस बताएगा। यहाँ पर आप करंट स्टेटस में देख सकते हैं verify by school institute college. यहाँ पर दोस्तों अगर आपके कॉलेज ने वेरीफाई कर दिया है तो यहाँ पर आपका येस लग जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे verify by department nodal officer, अगर यहाँ पर नोडल ऑफिसर भी येस करते हैं तो यहाँ पर आपका ये भी येस लग जाएगा। फंड डुप्लीकेट बाय सिस्टम ये देख सकते हैं अभी तक नो है। ऐसे दोस्तों आपको ऑप्शन दिखेंगी। यहाँ पर जब आपका scholarship आपके खाते में आएगा तो यहाँ पर आपको scholarship amount proceed from NSP to PFMS यहाँ पर भी आपको येस दिखेगा। तो ये दोस्तों आप ऐसे अपने स्टेटस को ट्रैक करेंगे। अगर दोस्तों आपके इंस्टीट्यूट ने येस कर दिया है तो आपका फॉर्म बिल्कुल सही चल रहा है। आगे दोस्तों आपको मैं एक और भी दिखा देता हूं कि आपको मैसेज भी आ रहे हैं वेरिफिकेशन के लिए। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख पा रहे होंगे एक मैसेज है आज सुबह का, your application for the scholarship has been verify at board level national scholarship portal NIC। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि बोर्ड लेवल पर आपका फॉर्म वेरीफाई कर दिया है। और अब यहाँ पर दोस्तों एक आप ये भी स्टेटस देख सकते हैं, यहाँ पर करंट स्टेटस आ रहा है application final verified by the state board force.
यहाँ पर आपको नोडल ऑफिसर भी यहाँ पर आपके फॉर्म को वेरीफाई कर रहे हैं। अगर दोस्तों आपका डेटा यहाँ पर वेरीफाई है तो बिल्कुल आपका पैसा आ जाएगा। यहाँ पर आप ये भी करंट स्टेटस अपना एनपीएससी पोर्टल ऐप पर जाकर भी दोस्तों अपने स्टेटस को ट्रैक कर पाएंगे। अब यहाँ पर दोस्तों जो आपका फॉर्म वेरिफिकेशन है उसकी डेट भी मैं आपको बता देता हूँ क्या डेट रहेगी। तो यहाँ पर दोस्तों आपको वेरिफिकेशन डेट चेक करने के लिए सिंपली आपको बैक आना होगा। आपको यहाँ पर आना होगा National scholarship की साइट पर। ऊपर आपको फोर लाइन दिखाई दे रही है, इस पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपका जो फॉर्म है स्कीम ऑन एनएसपी, इस पर दोस्तों आप सिंपली क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आपकी जो भी स्कीम रहेगी आप यहाँ पर देखेंगे, आपको राइट साइड पर डिपार्टमेंट ऑफ एम्प्लॉयमेंट यहाँ पर आप देख लेंगे। जो भी आपकी इम्प्रूवमेंट होगी वो यहाँ पर आपके सामने आ जाएगी। इस पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको डेट मेंशन की हुई है, स्कीम ओपन इकतीस दस दो हज़ार चौबीस तक रहेगा और आप डीएक्टिवेट देख सकते हैं। यहाँ पर आपको वेरिफिकेशन ओपन है पंद्रह ग्यारह दो हज़ार चौबीस तक, इंस्टीट्यूट वेरिफिकेशन ओपन है पंद्रह ग्यारह दो हज़ार चौबीस तक। यहाँ पर आप ऐसे अपनी स्कीम के मुताबिक अपनी पोस्ट मैट्रिक, पोस्ट ग्रेजुएशन और यहाँ पर आपकी जो भी scholarship रहेगी डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन, वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको इस डेट से पहले पहले अपने फॉर्म को वेरीफाई करा लेना है अगर दोस्तों आपने फॉर्म को अप्लाई किया हुआ है। तो ये था दोस्तों आज का अपडेट एनएसपी की तरफ से। आपको वीडियो कैसी लगी comment सेक्शन में जरूर बताकर जाना। चैनल पर पहली बार विजिट किया है सब्सक्राइब करके जाना। अगर आपका कोई comment है वो आप हमें कर सकते हैं, आपका रिप्लाई आपको मिल जाएगा। तो अगली वीडियो में कुछ नई जानकारी लेकर हाजिर होंगे। आज की इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद दोस्तों।